Hello friends, welcome to Abhilasha's kitchen. Today I am making गाजर मटर सब्जी। इसके लिए मैंने आधा किलो गाजर ली है, जिसको हमने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। एक बार देख लीजिए कि गाजर को मैंने किस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में किया है। सबसे पहले हम पीलर की सहायता से इसको छील लेंगे।
ठीक है छील
ये देखिए, छील के तैयार है।
छील के तैयार।
अब हम इसके ऊपर से ये हटा देंगे। अब हम बीच से कट करेंगे और इसके अंदर का जो ये ब्राउन हिस्सा है वो हमें हटा देना है, क्योंकि ये जल्दी से पकता नहीं है, ये थोड़ा हार्ड रहता है, सॉफ्ट नहीं होता है, तो पकने में भी बहुत समय लगता है, बहुत टाइम लगता है और टेस्ट भी सही नहीं आता है इससे। ये देखिए, अब हम इसको छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। एक टमाटर जिसको, जिसे हमको चॉप, थोड़ा सा हरा धनिया जिसको हमें अभी सब्जी बनने तक छोटे-छोटे पीसेस में हम इसको और ये पानी सब, और ये ऑयल चार आदमियों के लिए लगभग हंड्रेड ग्राम्स। और ये मसाले हैं जो डेली में यूज़ आते हैं। तेल को गर्म होने देंगे। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। अब हम इसमें अदरक डाल देंगे और साथ ही हरी मिर्च डाल देंगे। थोड़ी सी हरी मिर्च फ्राई हो जाए, इसके बाद हम आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डाल के और गाजर डाल देंगे और अब इसको मिक्स करेंगे। अब हमारी मटर डाल देंगे इसमें और टेस्ट के हिसाब से हम इसमें नमक मिला देंगे। अब मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें हल्का सा पानी मिला देंगे जिससे कि ये हमारी कढ़ाई की चिपके नहीं। गैस की फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और अब हम इसको एक प्लेट से ढक देंगे। बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे इसको और एक प्लेट से ढक के प्लेट पे पानी रख देंगे, जिससे कि भाप बन के और सब्जी में पानी गिरता रहेगा, जिससे हमारी सब्जी चिपक चिपकेगी नहीं। जब तक हमारी सब्जी बॉईल होती है हम हरा धनिया काट लेंगे।
सब्जी को संभालेंगे, थाली को हटा के और देखते हैं। हम इसमें ये, हमें इसमें ये देखना है कि गाजर थोड़ी आधी पक जाएगी। अब हमारी गाजर आधी पक गई है। अब हम इसमें लाल मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से, कम या ज़्यादा, सूखा धनिया।
हम्म।
अब हम इसको वापस से ढक देंगे ताकि हमारे मिर्ची और धनिया पक जाए और सब्जी भी अभी आधी पकी हुई है। इसको बनाने में कम से कम 10 से या 15 मिनट का टाइम तो लग जाता है। अब हम गाजर को प्लेट को हटा के देखेंगे। ये देखिए, चम्मच से हम एक गाजर के पीस को दबा के देख लेंगे, पकने को तैयार है, ये पक चुकी है। तो हम इसमें टमाटर मिला देंगे। इस समय आप इसमें गरम मसाला भी डाल सकती हैं। अगर आपके पास टमाटर नहीं हो तो आप अमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकती हैं। और लास्ट में हम इसमें हरा धनिया मिला देंगे। इसको सर्विंग बाउल में डालेंगे। लीजिए, गर्मा गर्म गाजर मटर की सब्ज़ी तैयार है। गैस बंद कर देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you.